आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस वीडियो में हम बात करेंगे एक converging lens हमें दिया है जो हमने कोएक्सियली कांटेक्ट में रखा है एक डाइवर्जिंग लेंस के। अब दोनों लेंसेज जो हैं वो हमारे इक्वल focal length के हैं। हमें बताना है कि इनका कॉम्बिनेशन का focal length टोटल क्या रहेगा। तो इस क्वेश्चन में हमें पता है कि focal length हमें क्या गिवन है, इक्वल। तो हम अज्यूम कर लेते हैं कि कन्वर्जिंग जो हमारा लेंस है उसका focal length कितना है, प्लस एफ, क्योंकि वो कन्वर्जिंग है, और जो डाइवर्जिंग है उसका कितना है focal length हमारा, माइनस एफ। अब पावर converging lens की इस केस में क्या हो जाएगी, अगर हम P1 से डिनोट करें converging lens के लिए तो पावर है inverse of focal length one by F, और यही चीज़ डाइवर्जिंग लेंस के लिए कितनी हो जाएगी हमारी, P2 equal to minus one by F. तो जब हम कॉम्बिनेशन फाइंड करेंगे, अगर हमारा जो पावर ऑफ कॉम्बिनेशन है दोनों लेंसेज को जब हम कोएक्सियली जॉइन कर रहे हैं तो वो हम डिनोट करते हैं P से। तो P हमारा समेशन होगा P1 और P2 का, तो P1 plus P2। तो यहाँ हमें क्या गिवन है, one by F plus minus one by F, ये वैल्यू थी। तो व्हाट वी गेट, हमारा जो पावर ऑफ कॉम्बिनेशन है वो कितना हो गया, ज़ीरो। तो इस कॉम्बिनेशन का अगर हमारा पावर ऑफ कॉम्बिनेशन ज़ीरो आया है तो अगर हम focal length फाइंड करें हमारे कॉम्बिनेशन की तो वो कितनी हो जाएगी अब, वो अब हमारी आ जाएगी F equal to one by P। तो P की वैल्यू ज़ीरो यानी कि F जो है वन बाई ज़ीरो हो गया, यानी कि इन्फिनिटी। तो जो focal length रहेगा कॉम्बिनेशन का वो रहेगा इन्फिनिटी पे। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।